दोस्तों अगर आप नमलोजी सीखना चाहते हैं अगर आप पामेस्ट्री सीखना चाहते हैं यदि आप उन्डली सीखना चाहते हैं यदि आप बास्तु सीखना चाहते हैं दोस्तों आज की जबाने में घर में प्लास्टिक का भी बरतन बहुत अच्छे तरह से यूज किया जाता है अधिकांस घरों में तो आज हम बरतनों की बारे में बात करेंगे कि किस बरतन में खाने से क्या-क्या लाव हो सकता है अगर लोहे की बरतन अगर आप घर में यूज़ करते हैं चाये वो थाली हो ग्लास हो अगर आप उसे यूज़ करते हैं तो इससे कोई हानी नहीं होता है इससे आपके सरीर की जो पाचन तंत्र है वो भी सही होता है दूसरा चीज है कि अगर चौनदी या सोने, सोना का तो आज के डेट में थोड़ा महंगा है बट चौनदी, सोने के बरतन में अगर भोजल करते हैं तो इसे सरीर मजबूत होता है ये सास्त्रों में बताया गया है, हिश्ट पुश्ट रहता है वो आदमी बट अगर चौनदी, चौनदी अगर किसी भी जाता के कुनदी में अगर चंद्रमा अगर बहुत कमजूर है, चंद्रमा मन संत नहीं रहता है या उसे धनी की एक्षा है अगर सुक्र भी अगर कमजूर है सुक्र अस्त है अगर बुरा प्रवाब दे रहा है उसके कुंडली में तो चांगी की बरतन में खाना बहुत उत्तम बताया गया है इसे सरीर भी सही रहता है और इसे वो दोस्त जो कुंडली में सुक्र के द्वार बताया गया है या सुक्र के द्वरा वो जो problem create हो रहा है वो बहुत हद तक कम हो जाएगा आगे हम बात करते हैं कांसे की बरतन दोस्तों कांसे की बरतन में भोजन करना तावे की बरतन में भोजन करना बहुत अच्छा है बट अगर नहीं कर पाते हैं तो हम आपको एक suggestion देंग के लिए बहुत अच्छा होता है और इसे कुली दोस यानि की जो राहु केतु की problems होती है देखे केतु की जो महतसा होती है उसमें problem आदमी को बहुत होता है वो struggle का होता है क्यों केतु जो है वो आदमी को श्रगल देता है जो बहुत कुछ आदमी को सिखाता भी है अगर वो महादसा के सीखे जार तक में आ गया अगर 24-45 साल के अंतराल में तो वहाँ से जो वो सीखेगा उसके बाद जो भी महादसा आएगा उसमें वो बच्चा ही करेगा तो केटु की महादसा जो बुरा प्रभा सब्सक्रार बेडिक ल Biology अजाता है अब ही भी थोरे दिल पहले बुग पर रहेते तो इसमें लिखा व आता कि 25 मिनट में दाल उसमें गलती है पहले जो बनाते थे तो आप समझ लीज़्ीए कि आप मीटी के बर्तन में खाना चरहा कर आप घर के बहुत से कम कर भी सकते हैं और उसके बरतन में फोजन करने से ये बहुत अच्छा प्रभाव सरीर पर भी पड़ता है और कुंडली के पित्री दोस्त जो होता है वो कम होता है इसे ज्यादा कुछ बताया हुआ नहीं था दोस्तों हम यही चीज आपको बताने के लि करते हैं यदि फाइवर का हो प्लास्टिक का हो तो यह अच्छा होगा आप स्टील का कर सकते हैं बट पीता सोना चांदी यह सब का भी कर सकते हैं अपने अउकाद के हिसाब से बट अगर आप प्लास्टिक का करते हैं तो थोड़ा उससे बचे फाइवर का करते हैं तो उसस बचे दोस्तों हम मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में अगर आपके पास में कोई भी सवाल है तो नीचे आप कमेंट में लिखिए हम उसका जवाब देने का जरूर कोशिस करेंगे धन्यवाद